Hello friends, बहुत बहुत स्वागत है आपका इंग्लिश एडवांटेज यूट्यूब चैनल पर। फ्रेंड्स, इस वीडियो क्लास में मैं डिस्कस करूंगा IBPS clerk pre के कुछ रियल क्वेश्चंस, और ये पेपर हुआ था 7 दिसंबर 2019 को। मोस्ट रिसेंट ये क्वेश्चंस हैं और इनकी मदद से आपको एक आइडिया लगेगा कि फोर्थ कमिंग sbi clerk exam में किस तरीके के क्वेश्चंस प्री में आ, पूछे जा सकते हैं। ये लेटेस्ट पैटर्न के क्वेश्चंस हैं। तो इसका फर्स्ट पार्ट मैं ऑलरेडी अपलोड कर चुका हूं, तो उसको भी आप जरूर देखें। ये सेकंड पार्ट है और थर्ड पार्ट में मैं रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन पैसेज उसको आ, मैं डिस्कस करूंगा। देखिए, एक ये क्वेश्चन पूछा गया था और काफ़ी अच्छा ये क्वेश्चन है। अ शॉर्ट सर्किट वाज द, अब यहां पर देखिए क्या आएगा, ऑफ यस्टरडेज फायर। मतलब कल जो आग लगी थी उसका जो रीजन था वो क्या था, शॉर्ट सर्किट था। ठीक है, शॉर्ट सर्किट की वजह से ये फायर यहां पर लगी थी। ठीक है, अब इसमें देखिए रीजन भी दिया है, कॉज भी दिया है, रिजल्टिंग भी दिया है। तो सही सही इसमें क्या होगा, और ऑप्शन देखिए कितने कॉम्प्लिकेटेड करके दिए हैं इसमें, only C, only A, B and C, only A and B. अब यहां पर देखिए, यहां पर शॉर्ट सर्किट की वजह से आग लगी थी, यानी ये सर्किट जो है ये कॉज है और ये इसका इफेक्ट है। तो जब हम कॉज एंड इफेक्ट की बात करते हैं तो तब हम कॉज का प्रयोग करते हैं। जब हम मोटिव की बात, किसी लक्ष्य की बात करते हैं या आपका किसी काम को करने का उद्देश्य क्या है उसका, उसको हम जस्टिफाई करते हैं, तो उसके लिए हम रीजन वर्ड लगाते हैं। जैसे what is your reason for going there, मतलब what is your motive for going there, वहां पर जाने का आपका उद्देश्य क्या है। ठीक है, तो उस जब हम किसी चीज का जस्टिफिकेशन देते हैं या मोटिव बताते हैं तो उसके लिए हम रीजन वर्ड यूज करते हैं। जब हम कॉज एंड इफेक्ट की बात करते हैं तो उसके लिए केवल कॉज लगाना सही होता है। ठीक है, तो इसमें इसमें आपका जो आंसर होगा वो होगा कॉज, केवल कॉज। ठीक है, तो इसमें एक्चुअली ये ए बी सी होने चाहिए, ये वन टू थ्री दिया है यहाँ पर, ये ए बी एंड सी मान लेते हैं इसको, तो इसमें आपका आंसर होगा ओनली बी। काफ़ी अच्छा ये क्वेश्चन है और IBPS clerk का ये रियल क्वेश्चन है। सेम ऐसे ही क्वेश्चंस आपसे पूछे जा सकते हैं sbi clerk एग्जाम में। ठीक है, अब यहां पर देखिए, he believed student must be able to do their own work without, without दिया है तो यहां पर क्या आएगा, देखिए विदाउट एनी जो वर्ड है एनी, इसको भी हम विदाउट के साथ यूज uh, करते हैं। ठीक है, without, he gave the exam without any preparation, तो इस सेंस में एनी के साथ हम नाउन लगाते हैं, तो यहां पर नाउन तो है नहीं, ठीक है, अगर नाउन होता तो यहाँ पर एनी आ सकता था, तो इसलिए यहाँ पर क्या आएगा, रिगार्डिंग। विदाउट रिगार्डिंग अशेम्ड भी नहीं आ सकता, इसलिए नहीं आ सकता क्योंकि विदाउट प्रपोजिशन है, रिगार्डिंग भी प्रपोजिशन है। प्रपोजिशन के बाद आप वर्ब की आईएनजी फॉर्म लगा सकते हैं। ये विदाउट जो है ये प्रपोजिशन है, तो विदाउट के बाद आप फीलिंग लगा सकते हैं, without feeling ashamed. He believed student must be able to do their own work without feeling ashamed. मतलब स्टूडेंट को अपना काम खुद करना चाहिए विदाउट फीलिंग अशेम्ड, शर्मिंदा उसमें नहीं होना चाहिए। तो इसमें आपका थर्ड वाला जो है ये आपका सही होगा। इसको वन टू थ्री भी मान सकते हैं, ये वन टू थ्री भी दिया जा सकता है आपको और ए बी सी भी दिया जा सकता है एग्जाम में। तो इसमें आपका आंसर क्या होगा, इसमें आपका आंसर होगा ओनली सी। ये थर्ड या सी इसको आप मान सकते हैं। ठीक है, वन टू थ्री और ए बी सी दोनों तरीके से ही ये क्वेश्चंस आपको दिए जा सकते हैं। काफ़ी अच्छा ये क्वेश्चन है। अब देखिए ये वाला क्वेश्चन देखिए, the villagers set an example. Set an example मतलब उदाहरण प्रस्तुत करना। ठीक है, विलेजर्स ने एक एग्जाम्पल सेट किया कि उन्होंने बैरन लैंड को फॉरेस्ट में चेंज कर दिया। बैरन मतलब जो अनप्रोडक्टिव जो लैंड है उसको फॉरेस्ट में चेंज कर दिया बीस साल में। अब यहाँ पर वर्ड क्या दिए हैं, देखिए ट्रांसफॉर्मिंग दिया है, टर्निंग दिया है, कन्वर्टिंग दिया है। अब देखिए यहाँ पर कीवर्ड क्या है, यहाँ पर कीवर्ड है इनटू। इनटू ये है कीवर्ड। देखिए ट्रांसफॉर्मिंग इनटू भी हो सकता है, टर्निंग इनटू भी हो सकता है, कन्वर्टिंग इनटू भी हो सकता है। इन तीनों ही वर्ड्स के साथ हम इनटू प्रपोजिशन का यूज करते हैं। और जब किसी एक चीज को हम किसी दूसरी चीज में चेंज करते हैं, जब एक, एक फिजिकल फॉर्म उसका पूरी तरीके से चेंज हो जाता है, तब वहां पर हम इनटू वर्ड का यूज करते हैं। जैसे translating, translating into, translating from Hindi, Hindi into English, तो उस सेंस में भी, उसमें भी, उसके साथ भी हम इनटू लगाते हैं। तो यहाँ पर ये तीनों ही वर्ड्स इसमें आ सकते हैं। तो इसमें आपका आंसर होगा all A B and C. Transforming भी आ सकता है, टर्निंग भी आ सकता है, कन्वर्टिंग भी आ सकता है। ठीक है, तो एग्जामिनर आपके कॉन्सेप्ट भी चेक कर रहा है, आपका कॉन्टेक्स्ट की नॉलेज भी आपको चेक कर रहा है और आपकी ग्रामर की नॉलेज भी चेक कर रहा है। तो sbi clerk और IBPS clerk एग्जाम को निकालने के लिए आपको रीडिंग बहुत जरूरी है, ग्रामर की नॉलेज भी बहुत जरूरी है और प्रैक्टिस। इस तरह के क्वेश्चंस की ज़्यादा से ज़्यादा आप प्रैक्टिस करें मॉक्स के थ्रू और क्विज के थ्रू। डेफिनेटली ये क्वेश्चंस, इस तरह के क्वेश्चंस आप कर सकते हैं। अब देखिए, as of now the matter is police investigation and will be resolved soon. Resolve मतलब उसको सॉल्व कर दिया जाएगा और मैटर जो है वो अभी पेंडिंग है, पुलिस इन्वेस्टिगेट कर रही है उसको। तो इस सेंस में जो सही वर्ड होता है वो होता है अंडर।
जैसे हम बोलते हैं अंडर सुपरविजन, कोई चीज़ सुपरविजन में चल रही है अभी तो अंडर सुपरविजन, अंडर ट्रेनिंग, इस तरह से हम बोलते हैं। उसी तरीके से under investigation, under police investigation, इसमें अबाउट और ओवर वर्ड नहीं आते, इस सेंस में केवल अंडर कहना ही सही होता है। तो ओनली ए आएगा, इसको आप वन मान सकते हैं या आप ए मान सकते हैं इसको, ठीक है। तो इसमें ओनली ए जो हो होगा ये यहां पर आपका सही आंसर आपका होगा, अबाउट एंड ओवर इसमें नहीं आएंगे। अब देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। All of us were suppose to wear new clothes on the, मतलब हम लोगों से उम्मीद की जा रही थी कि हम सभी लोग नए कपड़े पहनेंगे, कब? नवरात्रि के मौके पर। अब देखिए इसमें क्या वर्ड दिया है, ओकेजन दिया है, हैपनिंग दिया है, स्पॉट दिया है। On the spot of Navratri, ये तो बिल्कुल आउट ऑफ कॉन्टेक्स्ट है। हैपनिंग एक्चुअली हम लगाते हैं जैसे कोई पार्टी वगैरह होती है उसके लिए हम हैपनिंग वर्ड लगाते हैं। On the happening of Navratri हम नहीं लगाएंगे, on the occasion of Navratri, क्योंकि हैपनिंग का मतलब होता है कि कोई चीज़ लगातार चल रही है, लेकिन नवरात्रि जो होती है वो एक, आ, एक ड्यूरेशन होता है, उसमें नौ दिन का एक ड्यूरेशन होता है। हैपनिंग और पार्टी ये, ये थोड़ा सा छोटे ड्यूरेशन की चीज़ें होती हैं। वैसे हैपनिंग वर्ड यहाँ पर गलत होगा, ठीक है। ओकेजन नवरात्रि के अवसर पर, तो इसमें भी ए ही सही होगा आपका, तो इसमें भी आपका आंसर होगा ओनली ए। देखिए ये भी एक नए पैटर्न का क्वेश्चन है और ये भी IBPS clerk एग्जाम 2019 में पूछा गया है। इस तरह के क्वेश्चंस में सबसे पहले आपको ये एक्चुअली क्या है, फ्रेज रीअरेंजमेंट के क्वेश्चन है, नए पैटर्न के ये क्वेश्चंस हैं। और सबसे पहले इसमें आपको सब्जेक्ट ढूंढना पड़ता है। तो सब्जेक्ट इसमें कहाँ है, सब्जेक्ट इसमें है यहाँ पर। देखिए गैप, ऑन, ऑफ, ये सब्जेक्ट नहीं है, सब्जेक्ट है ये द ट्रेडिशनल सिस्टम, ठीक है। द ट्रेडिशनल सिस्टम, किस चीज के ट्रेडिशनल सिस्टम की हम बात कर रहे हैं, the traditional system of education, ठीक है। The traditional system of education, ये पूरा सब्जेक्ट हो गया, उसके बाद ये वर्ब आ गई। The traditional system of education widened the, ठीक है, किस चीज को उसने वाइडेंड किया, उसने किसी गैप को वाइडेंड किया, वाइडेंड द गैप, जो गैप था उसको और चौड़ा कर दिया, ठीक है। तो यहां पर ये, ये सीक्वेंस ही इसका बन सकता है, E C A, E C A D B ही इसमें सीक्वेंस बन सकता है। तो इसका आंसर होगा आपका फर्स्ट। तो ऐसे इन क्वेश्चंस को करना है। ये IBPS clerk एग्जाम में पूछे गए थे, काफी अनएक्सपेक्टेड ये क्वेश्चंस हैं और कॉन्सेप्ट सेम रहते हैं, लेकिन क्वेश्चन को थोड़ा सा ट्विस्ट करके आ, सभी एग्जाम्स में पूछा जाता है ताकि स्टूडेंट्स का जो ओरिजिनल टैलेंट है, उनका जो ओरिजिनल एप्टीट्यूड है, उसको, आ, उसको चेक किया जा सके। तो इस वीडियो क्लास में मैंने छः ही क्वेश्चन लिए हैं और आगे इसमें मैंने तीस क्वेश्चन लिए थे IBPS clerk में। इसमें रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन पैसेज वाला पार्ट और रह गया है, तो उसको मैं नेक्स्ट पार्ट में आपको एक्सप्लेन करूंगा।
और उस वीडियो क्लास को भी देखें और ये पार्ट वन एंड पार्ट टू इनको भी आप देखें। मेरे वीडियो क्लासेस आपको अच्छे लग रहे हैं, समझ में आ रहा है तो इनको लाइक आप ज़रूर करें, शेयर करें अपने फ्रेंड्स के साथ और सब्सक्राइब जरूर करें। तो इस वीडियो क्लास में इतना ही, अब मैं आपसे मिलूंगा नेक्स्ट वीडियो क्लास में। Thank you.